वर्ष 2015 में Vrishabh राशि के महानुभवों के लिए आपकी परिश्रमता, आपकी सत्यता, पूर्ण निष्ठा व आपके अच्छे गुण प्रदर्शिता के आधार पर आपको बहुत ही अच्छे फल मिलने की संभावना है। समय समय पर आपके भविष्य के लिए अच्छे बुरे कुछ निर्णय सोच समझ कर लेने की आवश्यकता होगी। इसीलिए अपने संकल्पों का सही प्रयास का यह सही समय होगा। कुछ ऐसा भी अवसर आ सकता है जब आपको कुछ निराशा महसूस हो, परंतु आप अपनी ओर से पूरी कोशिश करें कि आप खुश रह सकें। वर्ष 2015 में आपका जीविकोपार्जन संतुलित रहेगा और कुछ मंद स्थिति में भी चलने की संभावना रहेगी, जिससे आप निराशा महसूस करेंगे, किंतु आपको पूर्णतः लाभ ही लाभ प्राप्त होगा। आपकी मेहनत और आपके द्वारा किया गया विधिवत संकल्प आपकी सफलता पर ही निर्भर होगा। यमदेव और बृहस्पति ग्रह देव आपके कार्यों में आपकी पूर्णतः मदद करेंगे। आपके संबंधित कार्य क्षेत्र में आपको अपने सहयोगियों से मिलजुल कर और अच्छे सौहार्दपूर्ण व्यवहार से कार्य करना होगा। आपको सबके हित की बात सोचकर अपने व्यवसाय को उच्च स्तर तक ले जाने का संकल्प करना होगा। इस वर्ष क्रय और विक्रय पर विशेष ध्यान दें। आवश्यकता के अनुसार ही क्रय भी करें और विक्रय भी। इस वर्ष आपके पास बहुत धन संपत्ति आएगी, किंतु उस धन का सही रूप में ही उपयोग करें। बचत भी करने की ज़रूरत होगी और अपने पास नगद धनराशि भी रखनी होगी। असत्य, अधर्म, चालाकी और छल कपट से बचें, नहीं तो यह आपकी अर्थव्यवस्था में अड़चने पैदा कर सकते हैं। दोस्त, मित्र और पारिवारिक लोग आपके आर्थिक लेन देन के सदस्य बन सकते हैं। आपका स्वास्थ्य कभी-कभी स्वस्थ रहेगा और कभी-कभी अस्वस्थ भी। आपको अपने स्वास्थ्य और खान-पान पर विशेष ध्यान देना होगा। आहारविद से सलाह लेकर आप अपने भोजन को संतुलित रख सकते हैं ताकि अधिक अवधि तक आप स्वस्थ रह सकें। बाहर का बनाया भोजन और बाहर का पानी इस्तेमाल ना करें। आपका रहने का स्थान स्वच्छ और संक्रमण रहित होना चाहिए, क्योंकि ग्रहों की दशा देखते हुए आपको संक्रमण रोग होने की संभावना हो सकती है। अगर संक्रमण रोग हो भी जाए तो तुरंत चिकित्सक के पास जाकर उपचार की सलाह लेने की ज़रूरत होगी।
बृहस्पति देव की आपके ऊपर कृपा हो सकती है। उनकी कृपा से आप अपने सभी कार्य ठीक प्रकार से कर सफलता प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार से आप यश भी प्राप्त कर सकेंगे। सातवें भाव में शनि देव के होने की वजह से आपके जीविकोपार्जन में अड़चने भी हो सकती हैं। साथ ही आपके निजी जीवन में भी शांति की कमी हो सकती है, परंतु आप धैर्य से काम लेकर सफलता प्राप्त कर सकते हैं। स्नेह और प्यार की बात करें तो आपके और आपके साथी के प्यार में एक सच्चाई की अनुभूति होगी। धन के उपार्जन में यह वर्ष अच्छा रहने की संभावना है। आपका राशिफल यह संकेत देता है कि बिना कारणवश कुछ घर में रखे हुए सामान पर आपका अधिक खर्च हो सकता है। आपके लिए गाय को रोटी देना और सेवा करना शुभ रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से आपको मंगल ग्रह और हनुमत पूजा करने से लाभ प्राप्त होंगे। AskGanesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।